SachinManisha के लिए। Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो अभी एकदम शाम का टाइम हो रहा है और मैं ना बहुत दिनों से ब्लॉग्स नहीं बना रही थी, कोई वीडियोस भी मैंने शेयर नहीं किया था क्योंकि अभी कुछ कुछ प्रॉब्लम थी मेरी फैमिली में, आ, मैं थोड़ा सा परेशान थी ऐसा, तो मैं वीडियोस नहीं बना रही थी। लेकिन ना मैं कल ब्लॉगिंग मतलब ब्लॉग्स देख रही थी, थोड़ा सा फ्री थी, थोड़ी सी चीज़ें सही हुई थी, तो मैंने जब कल के ब्लॉग्स देखे ना लोगों के, तो मुझे मैं बहुत डिस्टर्ब हुई। सबसे पहले तो मैं डिस्टर्ब हुई SachinManisha के लिए, स्पेशली मनीषा के लिए, एंड दूसरा डिस्टर्ब मैं हुई नेहा तिवारी के लिए। मुझे ना नेहा तिवारी एक बहुत ही रिस्पेक्ट थी उस लेडी के लिए मेरे अंदर। मुझे ऐसा लगता था कि यार वो अपनी सारी चीज़ें मेहनत से की है और उसको उसके साथ चीज़ें बुरा बुरी हुई हैं, भगवान ने बुरा किया है, तो सारी चीज़ें यार अच्छी भी होनी चाहिए। तो ऐसा बहुत सपोर्ट था, बहुत रिस्पेक्ट थी, लोग आयरन लेडी के नाम से उसको वो जानी जाती थी, बट मुझे नहीं लगता है कि वो आयरन लेडी है, क्योंकि जब किसी का घर तोड़ रही है तो वो कोई आयरन लेडी नहीं है।
मुझे ना अगले जन्म में आप मेरी सगी दीदी बन के आना। मैंने दीदी बोला, मैं माँ कसम कह रहा हूँ, वैष्णो माता की सौगंध, अगर उन्होंने, मैंने उनको बोला आप सगी दीदी बनना, तो कह रही कि मैं दीदी तो नहीं बनूंगी, कुछ और बनूंगी। मैं बोला क्या? तो कह रही मैं बीवी बनूंगी। उन्होंने कहा कि मैं बीवी बनूंगी। मैं थोड़ा सा शॉक्ड हुआ, मैंने समझाया ये फीलिंग्स आ जाती है, गलत है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए।
अपना घर तो तुड़वा ही रही है। इवन मुझे लग रहा है कि वो खुद अपने पति के का नाम यूज कर रही है, नेम फेम की यार एक सिंपथी उसने गेन किया है लोगों के बीच में। जो जो भी एग्री, बहुत लोग नहीं होंगे इस चीज़ से एग्री, तो मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो लोग एग्री होंगे तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि मुझे लग रहा है कि वो अपने पति का नाम इस सब चीज़ों में यूज किया, हमेशा आशीष जी आशीष जी करके, हमेशा आशीष जी आशीष जी नाम लेके वो अपने अपने हमेशा अपने पति का नाम यूज करती थी। और आज वो इस लेवल पे आ गई कि दूसरे का घर तोड़ने के लिए भी रेडी हो
यहाँ तक तूने ये बोला था कि जिससे मेरी शादी हो रही है उसको मैंने बोल दिया है कि हाँ सचिन में मेरा जान बसता है। पागल समझ के रखी है, चूतिया समझ गई है। एक चीज़ और मैं बताती हूँ, ये मैडम का सगाई होता है, ठीक है। सगाई में जो पति रिंग देता है ना, तो वही पहनना चाहिए। लेकिन ये मेरे पति को क्या की बोलती है कि मैं ना सुमित का दिया हुआ रिंग नहीं पहनूंगी, मुझे तुमसे रिंग चाहिए।
गई। मतलब उसको खुद की शर्म को शर्म नहीं आती है कि यार जहाँ पे भी भगवान ने जो कि किसी भी औरत के साथ नहीं होना चाहिए वो उसके साथ हुआ है, तो मैं कभी किसी और के साथ ये सब नहीं होने दूं या किसी के घर नहीं तोड़ूं। तो वो यार ऐसी मतलब सच में जब मैं मनीषा का एक ब्लॉग देख रही थी, जब वो लाइव आई थी कि यार मैं किसी को कभी अपने भाई को भी राखी नहीं बांधूंगी, तो सच में एक भाई बहन के नाम पे या उनके रिश्ते पे एक धब्बा लगा के रख दी है
ना। तो आज ये जो कचरा भाई बहन वाला भी हो रहा है ना, भाई बहन का तो रिश्ता, मैं मैं तो अपनी ज़िंदगी में कभी राखी नहीं बांधूंगी अपने भाई को।
और मुझे लगता है कि ऐसी ऐसे इंसान को आप तब तक ही सपोर्ट करो जब तक वो उसको डिज़र्व करता है, जब तक वो उसके लायक हो। जिस दिन वो लायक नहीं रह जाए ना, उसको सपोर्ट करना सभी को बंद करना चाहिए, क्योंकि उसको समझ में आना चाहिए कि हाँ हाँ मैंने गलती किया है, उसी का मुझे गलती का ही नतीजा मुझे मिल रहा है। हाँ, तो बहुत रिस्पेक्ट थी उसके लिए, लेकिन मैंने ना जब से मैंने ऐसे मनीषा की की लाइफ देखी और जब मैं उस लड़की को, मनीषा को रोते हुए देखी ना, तो मुझे लग रहा था कि यार ये नाटक नहीं है, ये दिल से रो रही है। और सच में कोई अगर हमारी वजह से, मुझे लगता है उसकी वजह से अगर उसने रोया है ना, तो वो शायद फिर से रोएगी। और यार क्या है, मतलब तुम्हारे साथ अगर प्रॉब्लम आए तो तुम अपने आ, मम्मी को ला के ला के लोगों को बद्दुआएँ दिलाओ, हाँ? और जब खुद की लोगों की बद्दुआएँ लेती हो तो तब तुम्हारी मम्मी कहाँ जाती है? खुद के लिए भी तो अपने बेटी को समझाए कि भाई दूसरों का घर मत तोड़ो। तो मुझे लगता है कि ये सोशल मीडिया में ना बहुत गंदगी है। लोग यहाँ पे दोस्त बोलते हैं, दोस्त बोलते हैं, दोस्त तो कुछ नहीं होता, सारी चीज़ें अपने फ़ायदे की होती हैं, बाकी कुछ भी नहीं है। सोशल मीडिया में कोई किसी का दोस्त नहीं है, कोई किसी का सपोर्टर नहीं है। एक दूसरे के जहाँ पे फ़ायदे होते हैं वहीं पे एक दूसरे सामने वाला सपोर्ट दिखाता है, अदरवाइज़ वो कोई भी सपोर्ट नहीं दिखाता है आपके लिए। तो यही है सोशल मीडिया का, बोलते हैं ना, क्या बताऊँ, सोशल मीडिया का एक बहुत ही चीपेस्ट पॉइंट है यहाँ पे। ये सब चीज़ें कुछ भी नहीं है, कोई किसी को सपोर्ट नहीं करता, सब अपने अपने फ़ायदे में होती हैं चीज़ें। तो मुझे लग रहा है सोशल मीडिया में उसने बहुत गलत बहुत गलत किया नेहा तिवारी ने मनीषा SachinManisha के साथ। और मुझे लग रहा है इसमें सचिन की भी गलती है यार, ऐसा नहीं है। आप अगर सामने वाले से शादी किए हैं और उसका साथ निभाना निभाने को तो फिर कुछ भी हो जाए, आप ऐसे कैसे कर सकते हो अपनी वाइफ के साथ? और जबकि वो बेचारी इतनी इनोसेंट लड़की, मुझे सच में आ, बहुत इनोसेंट है वो। मुझे लग रहा है कि वो सचिन के सपोर्ट के लिए उसने कुछ भी किया है। तो और उसका हस्बैंड सचिन ने ये सब उसको दिखाया, बट ठीक है, अगर वो रोई है तो वो शायद सब रोएँगे। तो अ, बस ना मैं यही बोलना चाहूँगी कि यार ऐसा नहीं करना चाहिए। और इवन ना आप सोशल मीडिया से किसी से सपोर्ट ही मत लो। मैं बोलती हूँ सोशल मीडिया से आप सपोर्ट ही नहीं लो, अपने दम पे चीज़ें कर पाओ वही कर पाओ, नहीं कर पाओ तो मत करो, छोड़ दो। क्योंकि अ, कोई ऐसा सोशल मीडिया ही एक काम जब तक यूट्यूब ये सारी चीज़ें नहीं थी तब भी लोग काम करते थे, कमाते थे, रहते थे, अपना जो भी। तो आज ये चीज़ें हो गई हैं तो आज इसको लोग कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इससे बिगड़ती भी हैं। आपकी फैमिली बिगड़ती है, आपके रिश्ते ख़राब होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जहाँ पे फैमिली अगर डिस्टर्ब हो रही है ना, सामने वाला जो भी हो रहा है, तो इस चीज़ को मुझे तो लगता है छोड़ ही देना चाहिए, क्योंकि हज़ारों काम है ऐसे। अगर जहाँ पे सोशल मीडिया आपकी फैमिली, आपकी पर्सनल लाइफ को डिस्टर्ब कर रही है, वहाँ पे आप छोड़ दो। तो बस मैं यही कहना चाहती हूँ कि इतना भी नहीं है कि नहीं यार आपको चीज़ें करनी है। अगर आप अपनी अपने खुद के दम पे चीज़ें कर सकते हो तो ठीक है करो, अदरवाइज़ मत करो। तो बस यही था मेरा ओपिनियन। आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं, नेहा तिवारी को या SachinManisha को, सचिन को या मनीषा को? मैं तो मनीषा को सपोर्ट कर रही हूँ और मैंने अपना ओपिनियन रख भी दिया है कि ऐसा नेहा तिवारी को कभी नहीं करना चाहिए था, किसी का ट्रस्ट बिल्कुल भी नहीं तोड़ना चाहिए था। और अगर उस उसको समझना चाहिए था कि यार एक मैं खुद औरत हूँ और दूसरी औरत के साथ ऐसे कैसे कर सकती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को मेरा ओपिनियन कैसा लगा और आप किसको सपोर्ट करना चाहते हैं। मतलब बस यही था मेरा ब्लॉग, छोटा सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करना, कमेंट करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much video देखने के लिए।